Hello everyone and welcome to flyhigh tutorials. Flyhigh tutorials में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। गाइस आज हम डिस्कस करेंगे Digital Electronics में लेक्चर नंबर 16 और टॉपिक है prime implicants and essential prime implicants. इस लेक्चर को देखने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा है तो आप आई बटन पर प्रेस करके सबसे पहले उसको देख लीजिए ताकि आप इस लेक्चर को रिलेट भी कर पाएँ और आपके लिए समझना आसान भी हो जाए। उसी के साथ साथ जो Digital Electronics पर हमारे प्रीवियस लेक्चर्स हैं और डिफरेंट सब्जेक्ट्स पर हमारे लेक्चर्स हैं उनको आप चैनल प्लेलिस्ट में जाकर भी देख सकते हैं। I hope ये सभी के सभी लेक्चर्स आपके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन को प्रेस करके सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में नोटिफिकेशन बेल जो है उसको प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी कोई न्यू लेक्चर अपलोड होगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और जो हमारा चैनल है नॉन टेक सब्जेक्ट से रिलेटेड फ्लाई हाई क्लासेस के नाम से, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। वहां पर भी आपको नॉन टेक सब्जेक्ट से रिलेटेड लेसन्स मिलते रहेंगे। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि प्रीवियस लेक्चर में हमने बात की थी के मैप के बारे में और वहां पर मैंने आपको जो एडजेसेंट स्क्वायर्स होते हैं उनकी ग्रुपिंग या लूपिंग करना सिखाया था। वहां पर हमने 2, 4 और 8 इन सभी की लूपिंग या ग्रुपिंग की थी। तो जब भी आप एडजेसेंट स्क्वायर्स को चूज करते हैं या कंबाइन करते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले आपको कुछ चीज़ों का ध्यान में रखना पड़ता है। जैसे कि जितनी भी आपकी मिन टर्म्स हैं वो आपकी सभी कवर होनी चाहिए जब आप एडजेसेंट स्क्वायर्स को कंबाइन कर रहे होते हैं। दूसरा, आपको ध्यान में रखना पड़ता है कि एक्सप्रेशन में आपके minimum minimum number of terms होनी चाहिए, ये भी था। और अगर कोई रिडंडेंट टर्म्स आ रही हैं, रिडंडेंट टर्म्स का मतलब क्या हो गया कि अगर कोई मिन टर्म्स आपकी पहले से ही किसी और ग्रुप के द्वारा कंबाइन की जा चुकी है तो आपको उसको छोड़ना पड़ता है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम इसके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे ये सभी बातें आपके लिए क्लियर होती जाएंगी। फिलहाल आपको यहाँ मैं एक ओवरव्यू दे रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में ये टर्म्स भी रहें। तो कई बार क्या होता है, जब हम कंबाइन करते हैं स्क्वायर्स को तो प्रोसीजर काफ़ी कॉम्प्लिकेट हो जाता है। तो उसी प्रोसीजर को सिंप्लीफाई बनाने के लिए, सिस्टमेटिक बनाने के लिए अगर आप कुछ टर्म्स को समझ लें तो वो काम आपके लिए आसान हो जाता है। उसमें पहली जो टर्म है वो है इम्प्लीकेंट्स। अच्छा, इम्प्लीकेंट्स क्या है? इम्प्लीकेंट सिंपली आपका ग्रुप ऑफ वंस को कहते हैं। ग्रुप जो करते हैं, ग्रुपिंग करते हैं, उनको कहते हैं हम इम्प्लीकेंट्स। एग्जाम्पल जैसे कि आपने 1 की भी हो सकती है, 2 की भी, 4 की भी, 8 की भी, 16 की भी, अकॉर्डिंग टू वेरिएबल, यानी कि कितना बड़ा आप के मैप बना रहे हैं उसके अकॉर्डिंग ग्रुपिंग को हम कहते हैं 1 की इम्प्लीकेंट्स, ठीक है। अब प्राइम इम्प्लीकेंट्स क्या है? प्राइम इम्प्लीकेंट्स बेसिकली क्या है? प्रोडक्ट टर्म है आपकी, ध्यान से समझिएगा। प्राइम इम्प्लीकेंट्स क्या है आपकी? प्रोडक्ट टर्म है जो कैसे आपको मिलेगी, जितने भी, ध्यान ये रखिएगा, maximum possible number of adjacent squares in the map.
जितने भी पॉसिबल हो सके, मैक्सिमम पॉसिबल हो सके एडजेसेंट स्क्वायर को जितने ज़्यादा से ज़्यादा कि आप लूपिंग कर सकें किसी भी मैप में, उसको हम कहते हैं प्राइम इम्प्लीकेंट्स। इजी वे में मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। और इसके जब हम एग्जाम्पल लेंगे तो आपको और बेटर वे में क्लियर हो जाएगा। ये है प्राइम इम्प्लीकेंट्स, जितने maximum possible number of adjacent square को आप कवर कर सकते हैं, कंबाइन कर सकते हैं मैप में, उसको कहते हैं प्राइम इम्प्लीकेंट्स। उसके बाद है essential prime implicant. Essential prime implicant क्या है कि सपोज कीजिए कोई मिन टर्म है, ठीक है, स्क्वायर में, वो अगर कवर की जा रही है only by one prime implicant, यानी कि आपने जो प्राइम इम्प्लीकेंट्स थे आपके, अगर कोई मिन टर्म सिर्फ उसी के द्वारा ही कवर की जा सकती है और कभी कवर की नहीं जा सकती, कोई प्राइम इम्प्लीकेंट ही उसको कवर करेगा, अदरवाइज अगर उसको वो प्राइम इम्प्लीकेंट कवर ना करे तो वो कवर नहीं होगी वो मिन टर्म। तो ऐसे प्राइम इम्प्लीकेंट को हम कहते हैं एसेंशियल, ठीक है। I hope कि ये मैंने बहुत ईजी वे में जो समझाए हैं ये आपको क्लियर हुई होंगी, ठीक है। तो चलिए मैं अब आपको एग्जाम्पल के थ्रू भी समझा दूंगा। उससे पहले हम कुछ बात करते हैं कि प्राइम इम्प्लीकेंट्स के बारे में। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जितने भी possible maximum number of squares है उनको कवर करना है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपका सिंगल वन भी है, ठीक है, मैप में, तो वो भी आपका रिप्रेजेंट करता है प्राइम इम्प्लीकेंट को। ध्यान ये रखना है, अगर मैक्सिमम पॉसिबल नंबर है तो उसमें अगर कोई सिंगल वन भी है तो वो भी आपका प्राइम इम्प्लीकेंट को शो करता है, लेकिन कंडीशन ये है कि उसके साथ में कोई एडजेसेंट स्क्वायर नहीं होना चाहिए या एडजेसेंट वन नहीं होना चाहिए जो उसके साथ कंबाइन कर सके, तो सिंगल वन भी आपका प्राइम इम्प्लीकेंट को शो करेगा। उसी के साथ साथ अगर आपके टू दो वन है तो वो भी प्राइम इम्प्लीकेंट को शो करते हैं। कंडीशन उसमें ये है कि कोई group of four adjacent square का उसको कवर नहीं करना चाहिए। इसी तरह आप फोर का भी हो सकता है कि एट ना करें। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि प्राइम इम्प्लीकेंट्स के बारे में क्लियर आइडिया आपको मिल जाए। और जो इसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट्स है वो आपको कैसे मिलेंगे कि आपको देखना है कि कौन प्राइम इम्प्लीकेंट उसको कवर कर रहा है, ठीक है। तो ये सिंपल है। तो प्राइम इम्प्लीकेंट आपका एसेंशियल कब हो जाएगा कि अगर वो ही अकेला प्राइम इम्प्लीकेंट है जो एक मिन टर्म को कवर कर रहा है। एग्जाम्पल ये मैंने दिया है, ठीक है। यहाँ पर मैंने दो ये इमेजेस, ये फिगर मैप ड्रॉ किए हैं। यहाँ पर आप देखें है ये सेम ही, ये मैंने मिन टर्म्स जो है वहां पर वन वन प्लेस कर दिया है जहां जहां पर आपकी मिन टर्म है। तो आपको भी यहाँ पर ये देखना है एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट और प्राइम इम्प्लीकेंट्स के बारे में। इस जो उदाहरण है उससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। अच्छा, अगर आप यहाँ पर ये मैंने डिनोट किया गया है, जैसे कि डेजिग्नेट करते हैं M naught, M one, M three, M two, four, five, seven, six, ये सब मैंने फोर वेरिएबल के लिए ड्रॉ किया है और वेरिएबल है मेरे ए बी और सी डी, ये आप समझ ही गए होंगे, ठीक है। अगर आप अब एम नॉट को देखें, एम नॉट जो मिन टर्म है, अगर इसको कवर करने के लिए आपके पास क्या तरीका हो सकता है, ठीक है, आप पॉज करके भी ये खुद से कंक्लूड कर सकते हैं। तो इसको अगर आपको कवर करना है तो उसके लिए एक ही तरीका है कि जो हम ग्रुपिंग करते हैं फोर सेल्स की, यानी कि ये जो है एडजेसेंट स्क्वायर्स, इन्हीं को अगर मैं कवर करूं तो मेरी एम नॉट जो टर्म है ये कवर की जा सकती है। तो ये कहलाएगा आपका एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट, ठीक है। यानी कि चार की ग्रुपिंग भी हो गई है, प्राइम इम्प्लीकेंट भी है, लेकिन वन को अगर आप इसमें ना कवर करें तो किसी और के साथ तो कवर भी नहीं होगा, तो इसीलिए इसको हम कहेंगे essential prime implicant. Similar case है आपका एम फाइव का। अगर एम फाइव के केस में आप देखें तो अगर आप ये एक लूपिंग ना करें इनकी फोर की, तो ये वन आपका क्लियर किसी और के साथ कंबाइन नहीं होगा। मतलब मैक्सिमम तो आपको ये लेना ही है, मतलब मैक्सिमम फोर की हो सकती है ना, और इसी फोर में ये कवर होगा आपका, ठीक है। तो ये यही कवर हो सकता है। तो यहाँ पर आपको क्या दो एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट मिले, कौन कौन से, एक है आपका एम नॉट और एक है एम फाइव, और इन्हीं दो ने आपकी लगभग एट मिन टर्म्स को कवर कर लिया। यानी कि एम नॉट ने आप देखेंगे तो M naught, M two, M eight और एम टेन, यानी कि फोर मिन टर्म्स को तो इसने कवर कर लिया, और एम फाइव के केस में देखेंगे तो फोर मिन टर्म्स को इसने कवर कर लिया। अब आपके पास कौन कौन सी बची हैं, एक है आपके पास एम थ्री, एक है आपके पास एम नाइन और एक है एम इलेवन। ये तीन आपके पास मिन टर्म्स बची हैं, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, आपको ये तो मिल गया, और यहाँ से अगर आप इनको सॉल्व करेंगे, सॉल्व करना मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, तो ये जो है आपको टर्म क्या दे देंगी, जो फर्स्ट है वो दे देगी आपको बी डैश डी डैश, यानी कि बी कॉम्प्लीमेंट डी कॉम्प्लीमेंट, और उसी तरीके से जो एम फाइव है, एम फाइव वाली जो टर्म है ये, यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, मिल जाएगा बी डी। हालांकि इस पे हम इतना फोकस नहीं कर रहे हैं, बेसिकली मेरा जो पर्पज है वो है आपको समझाना, ये टर्म्स आपको क्लियर हो जाए, ठीक है। तो आपने इनको सॉल्व कर लिया। अब आपको देखना क्या है कि जो टर्म्स बची हैं आपकी एम थ्री, एम नाइन और एम इलेवन, इनको आप कैसे कवर करेंगे, ठीक है, उसको हम दिखाएंगे इस वाली फिगर में, ठीक है। अब इसको देख लीजिए आप। अब आप अगर देखेंगे कि जो एम थ्री है आपकी, तो एम थ्री जो है आपकी कवर कैसे हो सकती है। एम थ्री कवर करने के दो तरीके हैं, या तो आप इन फोर की पेयरिंग करें, ठीक है, या फिर एम थ्री कवर हो सकती है इन दो की पेयरिंग के साथ में, ठीक है, ये सिंपल है ना। उसी तरीके से एक है हमारा एम नाइन, एम नाइन आपकी किस तरीके से हो सकती है, ये एम नाइन है, इसको कैसे कवर कर सकते हैं, या तो आप इन फोर की पेयरिंग करें या फिर आप एक ये पेयर लें फोर का, तभी आपका एम नाइन जो है वो कवर हो सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। उसी के साथ साथ एक और जो टर्म है आपकी एम इलेवन, अब एम इलेवन क्या है, एम इलेवन के लिए भी सिंपल वही है कि या तो आपका ये, ये फोर होंगे या फिर आपका ये फोर होंगे जो हमने ऊपर ड्रॉ किया है। तो I hope कि इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो अब सिंपल आपको एक आइडिया मिल गया है एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट्स के बारे में और प्राइम इम्प्लीकेंट्स के बारे में। बहुत मैंने इजी करने की कोशिश की है इन टर्म्स को समझाने में और बहुत डिटेल में भी समझाया है एग्जाम्पल के माध्यम से, तो आपको I hope कि ये क्लियर हुआ होगा। अच्छा, जो आपका सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन मिलेगा, यानी कि जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो उसमें आपको क्या मिलना चाहिए, ठीक है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो प्रोसीजर क्या होगा आपका सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन निकालने का? प्रोसीजर में ये होगा कि सबसे पहले आपको फाइंड आउट करनी है जितने भी आपकी एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट्स हैं, ठीक है, और जो सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन होगा वो आपका इक्वल होगा एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट्स प्लस, यानी कि लॉजिकल सम होगा प्राइम इम्प्लीकेंट्स। और प्राइम इम्प्लीकेंट्स ये कौन से हैं जो आपके चाहिए होंगे बाकी की मिन टर्म्स को कवर करने के लिए, ठीक है, यानी कि रेस्ट ऑफ मिन टर्म्स जो आपकी कवर नहीं की थी एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट्स ने, जैसे कि आपने पिछले केस में देखा है कि वहां पर कुछ जो मिन टर्म्स थी वो रह गई थी जो एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट्स ने कवर नहीं की थी, आपको वो हमने कवर की थी प्राइम इम्प्लीकेंट दूसरे। तो एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट का और प्राइम इम्प्लीकेंट का लॉजिकल सम जो है वो आपका सिंप्लीफाइड एक्सप्रेशन के इक्वल होगा। यहाँ पर मैंने आपको ये बातें थियोरेटिकली बताई हैं ताकि आपके माइंड में रह जाए, आपको समझ में आ जाए कि बेसिक ओवरव्यू क्या था। नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में हम डिटेल में कुछ प्रॉब्लम्स लेंगे, वहां पर आपको ये सभी जितने भी हमने कॉन्सेप्ट पर बात की है वो सभी क्लियर होते जाएंगे। तो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करना ज़रूर ना भूलें, और अगर पसंद आया तो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में, और यूट्यूब चैनल को आप हमारे सब्सक्राइब कर सकते हैं, I hope कर लिया होगा, और फेसबुक पेज को भी लाइक कीजिए, ट्विटर पर फॉलो करना ना भूलें। सभी के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का समय शुभ रहे। Thank you.